प्यारे बच्चों, COVID-19 के कारण आप सभी अपने अपने घरों में रहकर ही अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। ऐसे समय में आप अपनी पढ़ाई को रोचक तरीके से सीख समझ सकें। इसके लिए जार्खन सतकार द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है हमारा दूरदर्शिन, हमारा विद्याले कारिक्रम। इसके माध्यम से आप प्रते एक दिन सुमवार से शुक्रवार तक पुर्वाहत दस से बारा तथा अपराहन एक सी दो बजे तक अपनी अपनी कक्षाओं के अनुरूप कारिक्रम देख सकेंगे। अब पढ़ाई नहीं रुकेगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता वि अध्यान के अध्याय अप वाह के साथ करेंगे और साथ साथ इन पर आधारित प्रश्नों को भी करेंगे। छीक इतके बाद कक्षा एक ज्यार में रसायन विज्ञान के अध्याय पढ़मानों की सनलचना को पढ़ेंगे, साथ साथ इन पर आधारित प्रश्नों को भी करें हेलो दोस्तों ये है वुगोल के पार्टीम अफ़ा का दूसरा भाग आज के विडियों में हम प्राइब उप्रियों के बारे में जानेंगे जीलों के बारे में बढ़ेंगे हम जानेंगे कि नदियों का हमारे दिमनें क्या महथा होता है और नदी प्रदूशन पर भी चर्चा करेंगे तो चलिए आज का पार्ट शुरू करते हैं सबसे पहली प्राइब रितिये नदी जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है नर्मदा नदी दोस्तों नर्मदा का उतकम मध्य प्रदेश में अमर कंटक की पहाडी के निकट से होता है यह नदी पश्चन की ओर एक घ्रंच खाटी में बैती है दोस्तों अपने समुद्र तक पहुचने के एक्रम में यह नदी बहुत से दर्शनीय स्थलों का निर्मान करती है उधारन के तोर पर जबनपूर के निकट संगमरमर के शेलो में यह नदी गहरे बोट से बहती है और चाहां यह नदी तीमरड हाल से गिरती है वहाँ पर यह धुआदार प्रपात का निर्मान करती है दोस्तों नर्मदा की सभी सहायत नदियां बहुत ही छोती है और नर्मदा द्रोनी मद्धे प्रवेश और गुजरात के विजभागों में विस्तृत है चलिए अब बात करते हैं तापी नदी पी तापी का उद्गम मद्धे प्रवेश के बेतूल जिले में सक्पुरा की पहाडी श्रिंखलाओं से होता है दोस्तों यह नदी पी नर्मदा के समान एक ब्रंच खाटी में बहती है लेकिन इस नदी की लंबाई बहुत ही कम है इस नदी की अप्वाद रोनी मद्धे प्रतेश, गुजरात और महराश्ट्र राज्यों में है चलिए अब हम बात करते हैं गुदावरी नदी की प्राइद यह नदी बनाती है यह नदी महराश्ट्र के नासिक जिले में पश्रिम घाटी की ढालों से निकलती है जिसके बाद यह नदी बंगाल की खाडी में गिरती है दोस्तों अपने बड़े आकार के कारण इस नदी को दक्षिन भारत में दक्षिन की गंगा या व्रिद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है अब हम बात करते हैं महा नदी तीसरी सबसे लंबी प्रायरग में पिये नदी ते जिसका उर्गम 36 गर्ड की उच गूमी से होता है और यह नदी औरीसा से बैते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है दोस्तों इस नदी की लंबाई करीब 860 किलोमीटर है इस नदी की अपवाद रोमी महाराश्र चत्रिसकर जारगन और औरीसा में है अगली प्राइड वीपिया नदी जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है कृष्णा नदी दोस्तों कृष्णा नदी की लंबाई करीब 1400 किलोमीटर है इस नदी का उर्गम महाराश्र के पश्यमी घार्ट में महाबलेश्वर के निकट से होता है इस नदी का अपवार तंत्र महाराश्र करनाटक और अंदुर्यदेश के राज्यों में सिथ है प्रिश्णा नदी की प्रमुक सहायब नदियां है दूटकंगा, पंचकंगा, तुंगभद्रा, कोईना, आदी दोस्तों आखरी प्राइड में प्या नदी जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है कावेरी नदी कावेरी पश्यमी घार्ट से भ्रह्मा गिरी श्रिंख्रा से निकलती है और तमिल नाडू के खुदू लूर के दक्षिन में बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है इस नदी की अफवाग्रोनी तमिल नाडू केरल और कर्माटक में स्थित है कावेरी नदी की प्रमुक सहायक नदियां हैं अंग्रावती, भवानी, हेमावती और कभीनी दोस्तों इस नदी की लंबाई 760 किलोमीटर है चलिए दोस्तों ये तो बात होई प्राइड लिदियन अदियों की अब हम बात करेंगे जीलों ही दोस्तों कश्मीर खाटी में प्रसिद्ध डल जील से तो आप परचित होंगे यहां पाई जाने वाले नाव वाले घर और शिकारा के बारे में याँ जानते हों कश्मीर में स्तित ये डल जील जील का एक उधारन है तो चलिए देखते हैं कि जीले आके खोती क्या है दोस्तों जल भरे विशाल गठे को जील कहा जाता है इन जीलों में पाणी वर्षा के जल से आता है और हिम चादरों के पिगनने से ही आता है दोस्तों भारत में बहुत सी जीले हैं ये एक दूसरे से आकार और लख्षेनों में अलग अलग होती है सबसे पहले हम जानते हैं गोखुर जील के बारे में नदी में अफसाद की मात्रा बढ़ने पर भूमी की धाल कम हो जाती है और तब उसका मार्ग फैलने लगता है ये हैं विसर्पित भाग कटकर मुख्य धारा से अलग हो जाता है और इसका आकार गाय के खुर के समान हो जाता है दोस्तों ऐसी जीलों को गोखुर जील कहा जाता है इसी तरहां स्पिट और बार तकिये शेत्रों में लेगूनों का निर्मान होता है दोस्तों भारत में चिलका जील, कुलिकर जील और कुलेरू जील लेगून का उधारन है दोस्तों इसके अलावा जल वित्यूत पैगा करने के लिए भी नग्यों पर बांध बनाये जाते हैं जिससे जीलों का निर्मान होता है भाकरा नंगल परियोजना, डैमपर, बनी, गुरुगोबिन सागर इसी का उधारन है दोस्तों जीलों का हमारे जीवन में बहुत ही महत्व है चलिए देखते हैं कि जीलों के महत्व क्या है जील सुन्दर काकरतिक रूप और पगेटिकों को आकर्षित करने के स्थान के रूप में देखी जा सकती है नदियों के बहाव शेत्वों को सुचारू बनाने में भी जीले सायायक होती है अत्य दिक वर्षा होने पर जीले नदियों में संत्लर लाते हैं इसी के साथ साथ सूखे के दिनों में जील का पानी उप्योग में लाया जा सकता है विद्यू तुद्पादन में भी जीलों के पानी का प्रयोग होता है चलिए दोस्तों अब देखते हैं कि नदियों का अर्थ व्यवस्था में क्या महत्व है पूरे मानव इतिहास में नदियों का बहुत ही जादा महत्व रहा है नदी के पानी के कई उप्योगों के कारण नदीयों के तट ने प्राचीन काल से ही आदिवास्तों को अपनी ओर अगर्षित किया है और कई मानस अप्थेताओं ने नदीयों के किनारे ही जन्म दिया ये सब ही गाओं आगे बढ़कर बड़े बड़े शहरों में परिवर्थित हो चुकी है लेकिन दोस्तों भारत जैसे देश के लिए जहां की अधिकांश जन्संख्या जीनिका के लिए खृशी पर निर्फ़ है वहाँ सीचाई, नौसंचारन, जल्म विद्यों के निर्मान में नदियों का महत्ति बहुत ही अधिक है नदियों के हमारे जीन में इतने महत्ति के बावजूद, नदी प्रदोशन आज की सबसे बड़ी समस्या है नदी का जल, घरेलू और त्योगे और खृशी की बढ़ती मान के कारण प्रदोशन हो रहा है और इसकी कमी भी बढ़ती जा रही है दूसरी योद, उद्योगों का प्रदोशन और कच्रा नदी में मिलता रहता है जिसके कारण जल की गुनवत्ता के साथ साथ नदी की स्वतेर स्वची करण की शंपा की प्रवावित होती है दोस्तों उधारन के तौर पर गंगा का जल लभख 20 किलो मुटर शेत्र में फैले बड़े शेहरों की गंदगी को तनू करके समाहित कर सकता है लेकिन लगातार बढ़ते हुए और योगे करण और शेहरी करण के कारण ऐसा संभव नहीं हर पाता और अनेक नदियों में तरोशन का स्वत बढ़ता रहता है चलिए दोस्ते आज के इस पार्ट में बस इतना ही मैं आशा करती हूँ कि आपको सब कुछ अच्छे पितामच में आया होगा चलिए एक नजर डागते हैं कि आज हमने क्या क्या सीखा हमने प्राइब ने किये नदियों के बारे में जाना हमने उशीलों पर और उनके अनेक आकारों पर चर्चा करी हमने नदियों का महत्वर जाना और हमने नदी प्रदूशन की समस्या के बारे में भी बात करें दोस्तों आप घर जाकर अपनी भुबोल की पुस्तक समकालीन भारत में से पार्ट तीन अपवा जर्म पढ़ने का अगली विडियो में हम इस पार्ट पर आधारित कुछ प्राक्टिस पर्शन करें धन्यवाद प्लूशन करें और आप्लूशन करें सम्क्रकिण तीन प्लूशन क्या में的 थह चैन्यवाद जो रो कर दो कर दो प्र फ़क्राइफ दोया है यो जड़ कर दोया है नमस्कार विद्यार्थियों इस वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वाधत है आजहां राहूल सांकृत्यायन द्वारा रचन पाठ लहासा की ओवर को पढ़ने वाले हैं यह इस पाठ का अंतिम वीडियो है और यह पाठ हमारी हिंदी की पाठे पुस्तक क्षितेज भागेक में संकलित है आएए जामते हैं इस वीडियो के विशयमनों आज के इस वीडियो में हम डांडे से लहासा की ओर जब लेखक जा रहा था तो क्या कुछ हुआ उसका वुणने करेंगे आएए शुरू करते हैं इस वीडियो में लेखक बताता है कि अन्होंने तो घोडे ले लिये थे और उस घोडे पर सवार होकर वो डांडे की आत्रकर में निकल पड़े थे तो दुपहर का वक्त था और लगभग जो लेखक था वो समुद्र तल से सत्रा अठारा हजार फिट उचाए बरकड़ा हुआ था तो यहां पर लेखक बताता है कि उस समय जो कर्मी थी वो कितनी हो रही थी तो लेखक बताता है कि डांडे का जो रूप था वो भी बहुत ही घास नहीं थी कोई ऐसा कोई पेड़ पौध है नहीं थे और ना ही कोई बर्फ की सफेदी थी कोई बर्फ भी नहीं था तो बहुत ही बियावान जैसा था उजाण जैसा था और बहुत ही भायवाय हस्तिती थी वहां कि लेखक बताता है कि उस रास्ते से होकर लेखक एक एक स्थान पर पहुंचा जो डांडी के नाम से प्रसिद्ध था और डांडी नामक जो स्थान था वो देवता का स्थान था जो पत्थरों के धेर से और जानवरों की सींग, पुतीली, लाल, हरी, इत्यादी जंडियों से बना कर उस मंदिर को सजाया गया था तो हुआ एक धार्मिक स्थान जी था जहां पर लिखक नी यात्रा के दोरा एक विशेश अनुगरा कीया, लिखक बताता है कि जो घुरा हमने लिया था वो घुड़ा तो ठीक था पर जो लिखक के पास जो घुड़ा था वो बहुत ही सुस्थ था, क्यों सुस्थ था? क्योंक पात्र का वड़न करता है जिसका नाम है देन्क्यूा किस्तो किस्तो कि सो जो है वह ऐक ऐसा पात्र था जो अपने उपन्यास में एक गोड़े पर चलता हुआ जा रहा था जूनता हुआ दीरे-दीरे तो लेख़को भी वैसा ही अनुभव होने लगता है, इसलि glorious लेख़को लगता है कि यह जो भोडा है, वह बहुत ही सुस्त है और आगे राष्टे में उसको इसको इससे बहुत ही परिशानी हो, और ऐसा होता भी है, कि एक जगा पर क्या होता है, कि दो रास्ते फूट रहे होते हैं, यानि दो राहा होता है, तो ऐसी स्थिती में अब लेखक कन्फ्यूज हो जाता है, लेखक समझ नहीं पाता है, कि उसे किस रास्ते पर जाना है, तो वह गलत रास्ते पर चला जाता है, और तब उसे पता चलता है कि गलत रास्ते आ गया, और इस पेर क्या होता है कि उसका जो दोस्ट है सुमति जिसके साथ वो यात्रा कर रहा है औश काफी देर से उसका इंतसार कर रहा हो था और वो बताता है कि वो बहती घुश सा था अब यहां पर सुमती के चर्त्र के बारे बताएं या उसके ुपरेखा के बारे बताएं कि जो सुमती है वो मंगूल थां तो मंगूल का भूत वैसे हिलाल होता है तो वो बताता है कि जब लेखा वहाँ पहुँचा तो सुमती बहुत questionable कुशा करने लगा वो कहने लगा कि मैंने दो टोपरी कंडे जो हैं फूब डाले कंडे का मतलब होता है जो गूबर की उपले बनाए जाते हैं उसने फूब डाले उसने दो टोपरी और तीन-तीन बार चाय को गरम कर लिया था यानि उसने बहुत इंतजार किया था लेखक का पर लेखक जो है वो तो रास्ता भटक गया था और किसलिए भटक गया था वो बताता है कि उसमें उसका कोई दोश नहीं था क्योंकि उसका जो घोड़ा है वो अधी बहुत सुस्थ था तो अब क्योंकि लेखक जो है वो रास्ता भटक गया था और काफी समय व्यर्थ हो गया था इसलिए वो लंग्कॉर में एक अच्छी दघार पर हैर कर जाते हैं यहां पर लेखक लंग्कॉर की यात्रा कभर्णन करता है कि लंग्कॉर का उसका अनभव कैसा रहा है द्यान रेविद्यारतियों, हम पहले वीडियो में ये चर्चा कर चुके हैं कि लेखक कार्टमांडो से लहसा की ओर जा रहा है, तिम्पित की ओर जा रहा है, तो ये जो स्थान के नाम है, ये उसी क्रम में है, अब तक हमने जितना पार्ट पढ़ा, उसमें हमने ये जाला कि दांडे का रूप कैसा था, और लेखक को एक सुस्त घोडा मिल गया था, जिसके वज़े से वो रास्ता भटक गया था, और उसके लिए जो रास्ता है, वो बहुत ही जादा मुश्किल हो गया था, तो जो डेढ़ दूम मील का रास्ता है, वो दुबारा ते करना पड़ा, उससे में उनका समय भी बहुत विर्थ हो गया, आगे अब हम आगे का अंश पढ़ते हैं, आगे लेखक बताता है कि लंकोर के बार, वो तिंगरी नामा के एक स्थान पर पूचे, अब तिंगरी जो है, वो एक बहुत ही विशाल मैदान था, यहाँ पर देखे, जो लेखक ह है, वो जोग्रासिक स्ट्रक्चर भी बता रहा है, वहनि भावालिक स्थिती भी बता रहा है, स्थान की, टिंगरी है, वो महां से टापूँ से घिरा मालूम होता था, जिसमें छोटी सी पहाडी मैदान के भितर दिना तो उसी पहाड़ियों में एक छोटी सी पहाड़ी ती ज़सका राम था तिंगरी समान है और इसलिए उसका नाम तिंगरी पड़ गया था तो जो लेखा के साथ जा रहा है सुम्ती तो सुम्ती है वो यहां पर एक वैपारी के रूफ में दिखता है वैपारी के ऐसे कि सामालने ता हूँ साधू है और साधू है तो वह क्या करता है वो लोगों को चीरी बत्तियों के गंडे बना कर लेता है अब ये गंडे क्या होते हैं गंडे होते हैं पुटार के तावीज तो वह तावीज देया करता था क्योंकि वह उसे बहुत बताता है कि जो सुमती है, वो यहाँ पर बहुत समय लगा रहा था। तो लेखक को वो समय व्यर्थ नहीं करना था, कि क्योंकि उसे लहासा पूँचना था। तो लहासा मौचनी के लिए लेखक बहुत ही पक्सा ही था इसलिए उसने बोला कि आप जो यहाँ पर गंडे बाट रहे हो इसे बाटना बंद करो और इसके लिए मैं आपको पैसे जो है वो लहासा जा कर दे दूँगा और इसलिए जल्दी चलो तो सुमदी ऐसे इसा ही करता है सुमदी को पैसे चाहिए होते हैं और वह उसे मिल रहे होते हैं तो वह झाल करेगा तो लेखक जो है वो यहां से चलते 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 व मत होता मठ यानि धार्मिक केंद्र तो वहां पर पहुंचते हैं और जब वहां पर पहुंचते हैं तो देखते हैं कि यह जो शेकर विहार है छोटे-छोटे जागिरदारी में बटा होगा जागिरदार यह एक प्रवस्ता है जिसका अध्याद आप इत्यास में भी कर चुके हुए त तो जागिर दार्ट जो होते हैं वो यहां पर खेती करवाया करते थे तो और यहां पर काफी मठ भी थे और यहां पर अत्यादिक जो है वो भिक्षूओं का सम्माल होता था यानि विक्षूओं को बहुत ही जादा श्रेश्ट समझाता था तो यहां पर लेकत बताता है कि शे क्योंकि लेखक जो है वो भीकारी के वेश में था, इसलिए उसका उतना सम्मान नहीं होना चाहिए था, या रास्ते में लोगों नहीं किया था, किन्तु जो निम्से हैं, जो मुख्या विक्षू हैं, उन्होंने लेखक का बहुत ही सम्मान किया, अब यहां पर लेखक को एक बहुत ही रोचक वस्तु मिल गए, वो क्या थे, वो थे कुंजर, कुंजर जो होते हैं, वो बुद्ध वचर का अनुबाद होते हैं, यानि जितने भी बुद्ध ने उब्देश दिये, और उब्देशों का अनुबाद, तो लेखक उसे पढ़ने में रस्त हो जाता है, और जब लेखक से सुमती पूछता है, ति क्या हमें जाना चाहिए, तो लेखक जो है, वो इतना रम जाता है पाठ में, कि वह कह देता है कि हाँ, ठीक है, चलते हैं, और लेखक को जाना पड़ता है, तो इसी लिए लेखक जो है, फिर वो लहासा पहुचने के लिए, लगभग थोड़े ही समय बाद लेखक लहासा पहुचना है, अई विद्यार्थों हम जाते हैं कि आज की इस वीडियो में हमने क्या सीखा, आज की इस वीडियो में हमने जाना कि तब कालीन तिल्बिती समाज कैसा था, महा के स्थिती कैसी थी, महा पर क्या कुछ सा, यह हमने जाना, और इस पार्ट से सम्मंगित सभी प्रशनों के उत्तर लिखने का प्रयास करेंगी, अंत्मी इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रशनों को भी किया। चीक इसके बाद कक्छा 11 में रसायन विज्ञान के अध्याय परमानों की सनरचना को पढ़ा। आए देखते हैं कि हम कल क्या पढ़ेंगे। दोस्तों कल हम कक्छा 9 में हिंदी के अध्याय लहासा की और को पढ़ेंगे। इसके बाद कक्छा 11 में बायोलोजी के चैप्टर मॉर्फोलोजी और फ्लावरिंग प्लांट्स को पढ़ेंगे। इस प्रसारन सी संबंदित सुझाव अपने प्रशने दिया दी आप हमें www.jcertrg.gmail.com तथा टूल फ्री नंबर 18000-5728-585 पर संपर कर सकते हैं। कर सकते हैं। कर सकते हैं।